फरवरी महीने में बेर के फल पक जाते हैं और आप यहाँ जो आप देख रहे हैं, यहाँ देसी बेर के बीज है और इन्हें हल्का सा आपको मारना है हथौड़े के इससे। और देखिए उसके बाद में इन, इनके अंदर में दो बीज रहते हैं, जैसे कि एक साइड का निकल गया है बीज और दूसरे साइड में अभी भी है। तो एक सीड में दो बीज रहते हैं और इन बीज को आपको लगा देना है तो जल्दी आपका पौधा तैयार हो जाएगा बेर का। और यहीं आप अगर इस पूरे बीज को आप अगर सिंगली अगर लगा रहे हैं तो इसे थोड़ा टाइम लग जाता है। तो जल्दी पौधा बड़ा करने के लिए आपको यहाँ बीज को ऐसे ही हथौड़े के इससे हल्का सा तोड़ना है। उसके बाद में यहाँ देखिए बीज निकल गया है, इसे अब हम मिट्टी में लगा सकते हैं। तो यहाँ देखिए बहुत सारे बीज हमने जमा कर लिए हैं। बेर के ऊपर का जो कवर रहता है, छिलका मोटा रहता है बहुत ही, तो उसको टाइम लगता है। और इसलिए बेर का पौधा आप अगर बेर लगाएंगे, बेर का बीज अगर ज़मीन में डालते हैं तो बहुत दिन लग जाते हैं। पर इस तरीके से अगर आप अगर बीज डालते हैं तो जल्दी आपका पौधा तैयार होगा। इसी वीडियो की कड़ी में हम आपको रिजल्ट भी दिखाने वाले हैं, जो कि हमने एक महीने पहले इन बीज को लगाया था। तो यह बीज आप ऐसे किसी डिस्पोजल में भी लगा सकते हैं या तो पॉकेट में भी। और इस पर हल्की हल्की मिट्टी हमने डाल दिया है और इस पर हम अब पानी डालने वाले हैं। और इसमें आपको नमी बनी रहे इसलिए पानी डालते रहिए समय समय पे। हल्का हल्का पानी डालना है, देखिए। और हमने इस डिस्पोजल के नीचे में हमने छेद करके रखा है ताकि पानी जो हम डालेंगे वहाँ निकल सके, ज़्यादा का जो पानी है, नहीं तो यह बीज खराब हो जाते हैं। तो इसलिए छेद छेद करना ज़रूरी है। तो यह देखिए एक महीने के बाद में यहाँ पर नए पौधे तैयार हो चुके हैं बेर के। तो इन्हें बड़ा होने देंगे, उसके बाद में हम बड़े वाले पॉकेट में हम इन पौधों को डाल देंगे। तो यह डिस्पोजल को हमने छाव में रखा था और पानी डालते रहना है आपको बस। और इस तरीके से आप बेर के पौधे तैयार कर सकते हैं।